हाई फ्रेंज वेलकम टू माई यूटूब स्टैनल डिपलोमा कलासेस तो इस वीडियो में हम भी हार पोल टेकनिक लेटरल एंटरी का कुछ इंपोर्टेंट कोश्चन बताने वाले हैं तो इस वीडियो में हम इस कोश्चन का क्यवल आंसर को बताने वाले हैं अगर आप को शुरू करते हैं तो हमारा फर्स्ट नमर क्वेस्चन है उस अति परवलाय का समिकरन क्या होगा जिसका eccentricity root under 2 हो तथा उसके focus के 20 की दुरी 16 हो तो इसका correct answer हो जाएगा s square minus y square is equal to 32 यानी option 2 is correct हमारा next question है उस सरल रेखा का समिकरन क्या होगा जो 2x plus 3y minus 7 is equal to 0 के समानतर हो तथा जो 1 और 2 से गुजरता हो तइस question का correct answer हो जाएगा 2x plus 3y minus h is equal to 0 हमारा next question है उस तिरिभूज का छेतरफल क्या होगा जिसके सीर्स 1,1,7 minus 3 तथा 7,21 हो तइस question का correct answer हो जाएगा 72 29 नमर question है जो आपके exam के लिए VVI है और यह आपकी बार निश्चित रूप से आएगा 1 plus omega minus omega square plus 1 plus omega minus omega square के whole 5 का मान क्या है तो इसका correct answer हो जाएगा 32 next question है यदि Z बराबर 5 आई तो mode Z is equal to क्या होगा तो जब mode में आ जाएगा तो केवल यहाँ पे 5 हो जाएगा यानि इसका correct answer हो जाएगा option 2 next question है और इस question को determinant से लिया गया है 1, A, A plus B, 1, B, B plus C, 1, C, C plus A तो इन में जो तीनों option है इन में से कोई भी नहीं होगा यानि option 4 is correct 32 number question है और इसे ही question आपके exam में देखनों की मिलेंगे जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बिहार पोल टेकनिकल लेटराल इंटरी में सबसे आधिक जो question पुछा जाता है ओ होता है topic integration तो हमारा question है interrogation x plus 1 बटा s square dx तो इस question का correct answer हो जाएगा option A log mode x minus 1 by x plus c next question है और ये भी question आपके exam के लिए काफी important है 5 by 3 5 by 6 sin x बटा cos square x और जब आप लोग इसको solve किजिएगा तो इसका जो correct answer है option 3 आजाएगा यानि 2 bracket root अंदर 3 minus 1 बटा root अंदर 3 34 number question है एक ब्रीत का केंदर 5 साथ है तथा जिसकी तिर्जिया 5 है तो ब्रीत का समी करन बतावें तो जब आप लोग इसको solve किजिएगा या आप लोग इसका solution लेना चाहते हैं तो टेलिग्राम से ले सकते हैं और टेलिग्राम का लिक इस वीडियो के description वक्स में आपको मिल जाएगा तो इसका correct answer हो जाएगा S square plus Y square minus 10X minus 40Y plus 49 is equal to 0 35 number question है 3X plus Y के पामर 7 के विष्टार में मध्यपद क्या होगा तो इसका correct answer हो जाएगा 4th या 5th 36 number question है A is equal to ABC, B is equal to CDE और C is equal to EDF तो A intersection B और B union C is equal to क्या होगा तो इस question का correct answer हो जाएगा Option C 37 number question है और इस question को complex number से लिया गया है यद Z बराबर minus 1 plus root 3 I हो तो arg Z is equal to क्या होगा तो इसका correct answer हो जाएगा 2 pi बाटा 3 38 number question है यदि y बराबर x log x minus x तो dy by dx क्या होगा यानि इसका differentiation यहाँ पे पूछा गया है तो इस question का correct answer हो जाएगा log x यानि option आपका जो 3 है correct हो जाएगा 39 number question है यदि 10 pi r is equal to 720 तो r is equal to क्या होगा तो इस question का correct answer हो जाएगा r is equal to 3 40 number question है पर वाले y is equal to 4ax के focus का नियामक बतावें तो इसका correct answer हो जाएगा a और 0 और इस video को आगे भराने इस पर ले आपसे एक छोटीस request है अगर आप अमारे channel पर नई है तो इसे subscribe कर लें और साथ में भी लाइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको भी hardcore technical lateral entry का question मिलता रहे चलिए इस video को आगे भराते हैं next question है यदि ए बराबर और इस question को matrix से लिया गया है i 0 0 i तो a is square is equal to यानि इसको double multiply कर देना है तो इसका correct answer हो जाएगा जब आप i को square किजिएगा तो आपको मालूम होगा इसका minus 1 होता है minus 1 0 0 minus 1 यानि option 3 is correct answer 42 नमर question है 5 लड़के एवं 6 लड़कियों को एक goal match पर कितने परकार से बठाया जा सकता है तो इसका correct answer हो जाएगा 10 परकार से next question है और इस question को probability से लिया गया है किसी तास की गड़ी से चार पत्ते निकालने पर उसमें बेगम आने की क्या परायक्ता है मालिद ये तास का गड़ी है इसमें से अब चार पत्ते को निकाल लेते हैं तो उसमें बेगम आने की परायक्ता क्या है तो इस question का correct answer हो जाएगा 44 नमर question है और इस question को limit से लिया गया है लिमिक्ट x tends to 0 रूट अंडर 1-cos2x बटा 2x तो इसका correct answer हो जाएगा 0 45 नमर question है y is equal to root under sign root under x तब dy by dx यानि इसका differentiation पूछा गया है और ऐसे ही question आपके exam में आता है अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो आपके गाओं के या कोई दोस्तों के उनसे पूछ सकते ही कि भिहार political lateral entry में कि इस परकार से question फूछा जाता है तो चलिए इसका हम answer दिख लेते हैं 45 नमर का इसका answer हो जाएगा option 3 यानि 1 बटा 4 root x cos root x बटा root under sign root x 46 नमर question है sin 20 degree into sin 40 degree into sin 80 degree का मान निमनली खीत में से किसके बराबर है तो इसका correct answer हो जाएगा root 3 बटा 8 के बराबर है 47 नमर question है cot inverse x plus y plus 1 बटा y minus x plus cot inverse yz plus 1 बटा z minus y plus cot inverse z is called to quart यानि क्या होगा तो इसका answer हो जाएगा 10 inverse 1 by x 48 नमर question है log के पामवार 100 1000 का मान ग्याद करें यानि log स्वब है यहाँ पर इसका मान पूछ रहा है तो इसका जो मान है 3 by 2 आ जाएगा इसको स्वब करने के बाद 49 नमर question है उस बिंदू का नियामक क्या होगा जो 3 minus 1 एवं 4, 5 को जोडने वाले रेखा खंड को 3 अनुपात 3 में वाह अभी विभाजी करता हो तो इस question का correct answer हो जाएगा 3 by 2 minus 10 यानि option A is correct answer 50 नमर question है ब्रीत x square plus y square minus 4 x minus 4 y plus y इसकाल 2, 0 के बिंदू 4, 2 पर असपर्ट से रेखा का स्वब करन क्या होगा अर इस question का answer आपको comment box में comment करके बताना है अगर आप शेयर स्वब नहीं होगा तो आप लोग बोलिएगा इसका भी अमानसर बता देंगे अर्ण करें लोगा इसका स्वब बताना है अर्ण